नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। punjab के सिनेमाघरों में aamir khan की फिल्म laal Singh Chaddha रिलीज होते ही उसका विरोध शुरू हो गया है। विरोध फिल्म को लेकर नहीं है, बल्कि फिल्म में laal Singh Chaddha का किरदार निभाने वाले एक्टर aamir khan का हो रहा है। हिंदू संगठनों का कहना है कि aamir khan ने पीके फिल्म में हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया था। उस वक्त ही हिंदू संगठनों ने फैसला ले लिया था कि aamir khan की कोई भी फिल्म सिनेमा घरों में नहीं लगने देंगे। गुरुवार को हिंदू संगठनों, जिनमें मुख्य रूप से शिवसेना समाजवादी, शिवसेना बाल ठाकरे, शिवसेना हिंद, बजरंग दल समेत कुछ अन्य हिंदू संगठनों के कार्यकर्ता भी शामिल थे, जलंधर के एमबीडी मॉल के बाहर पहले प्रदर्शन किया गया, फिर सीधे अंदर घुस गए। मॉल के बाहर प्रदर्शन को देखते हुए पुलिस प्रशासन ने पहले ही सुरक्षा बढ़ा रखी थी और किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना को रोकने के लिए एमबीडी मॉल के बाहर पुलिस फोर्स तैनात कर रखी थी। विरोध के बाद सिनेमा हॉल से फिल्म को हटा दिया गया। शिवसेना हिंद के प्रधान ईशांत शर्मा ने कहा कि aamir khan अपने फिल्मों में हिंदुओं के देवी देवताओं और हिंदुओं पर अभद्र टिप्पणियां करते हैं। वह अपने मुस्लिम समुदाय के बारे में क्यों कोई ऐसी टिप्पणी नहीं करता? क्यों अपने धर्म पर फिल्म बनाकर उनका मजाक नहीं उड़ाता? aamir khan बड़ी सोची समझी साजिश के तहत ये सब कुछ कर रहा है। एमबीडी मॉल में घुसे हिंदू संगठनों के कार्यकर्ता और उनके विरोध को देखते हुए पीवीआर के प्रबंधकों ने तुरंत फिल्म को हटाने का निर्णय लिया। जो शो चल रहा था उसमें करीब 12 लोग बैठे हुए थे, उन्हें भी हिंदू संगठनों के लोगों ने बाहर निकाल दिया। इसी बीच कुछ लोग बोल रहे थे कि उन्होंने फिल्म के लिए पैसे खर्च किए हैं, तो हिंदू संगठनों के नेताओं ने कहा कि जितने की उन्होंने टिकट ली है उसकी वह पेमेंट कर देंगे, लेकिन aamir khan की फिल्म नहीं चलने देंगे। संगठनों के नेताओं ने ये चेतावनी दी है कि aamir khan के खिलाफ पुलिस हिंदू और सिखों की भावनाओं को आहत करने के लिए मामले भी दर्ज करे। मौके पर मौजूद पुलिस अधिकारियों ने आश्वासन दिया कि aamir khan के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया जाएगा। हिंदू नेताओं ने कहा कि 15 अगस्त से पहले मामला दर्ज ना हुआ तो वो सीपी ऑफिस के बाहर धरना देंगे। बता दें कि जब से इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है तभी से इसे लेकर बवाल मचा हुआ है और कुछ दिनों से तो ट्विटर पर बॉयकॉट laal Singh Chaddha ट्रेंड कर रहा है। अपने पुराने बयान कि मेरी वाइफ को भारत में डर लगता है, आमिर के लिए मुसीबत बन गया है। लोग लगातार विरोध करते जा रहे हैं। अद्वैत चंदन के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म के मिक्स्ड रिएक्शन मिल रहे हैं। ये फिल्म जहां कुछ लोगों को पसंद आ रही है, वहीं कुछ ने इसे बेकार बताया है। खैर, देखने वाली बात तो अब ये होगी कि बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म क्या धमाल मचाती है। वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। नमस्कार।